हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। अपन ने लास्ट जो लेक्चर था उसमें अपन ने Infix से पोस्ट फिक्स कन्वर्जन पढ़ा था, है ना। stack का एक एप्लीकेशंस एरियाज है जिसमें कोई भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन अपन को गिवन होगा वो Infix नोटेशन में होगा। तो Infix से पोस्ट फिक्स में अपन ने कन्वर्जन के पूरे रूल रेगुलेशन देख लिए थे। आज जो अपन क्लास लेने जा रहे हैं वो आपका Infix से Prefix एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करेंगे। मतलब अपन को Infix एक्सप्रेशन गिवन होगा, Infix को अपन Prefix में कन्वर्ट करेंगे। तो अपन को ये तीन तरह के नोटेशन है। Infix में तो क्या होता है कि ऑपरेटर्स को दो ऑपरेंड्स के बीच में यूज करते हैं, तो ये तो अपन को गिवन होगा। और अपन को कन्वर्ट क्या करना, प्री, प्री मीन्स होता है पहले, पहले का मतलब होता है कि ऑपरेटर्स को ऑपरेंड्स के पहले लगाना होता है। और पोस्ट फिक्स में क्या होता है कि ऑपरेटर्स को दो ऑपरेंड्स के बाद यूज करना होता है। Infix से Prefix और Infix से पोस्ट फिक्स। तो Prefix और पोस्ट फिक्स को अपन जब कन्वर्ट करते हैं तो पेरेंथेसिस को पूरा अपन रिमूव कर देते हैं, पेरेंथेसिस फ्री होता है एक्सप्रेशन। तो कंप्यूटर कोई भी एक्सप्रेशन को जब सॉल्व करेगा या तो इन Prefix में या पोस्ट फिक्स में कन्वर्ट करके करता है। तो अपना आज का जो टाइटल है Infix एक्सप्रेशन को Prefix में कन्वर्ट करना, यानी कि जो ऑपरेटर्स होगा ऑपरेंट से पहले लगाएंगे। तो अपन को जो क्वेश्चंस देंगे वो Infix एक्सप्रेशंस गिवन होगा, उसको अपन को है ना Prefix में कन्वर्ट करना है। तो अपन इसके पहले तो इसको manual सिस्टम्स में चेक करेंगे कि mathematical वे में manual सिस्टम्स में इसको कैसे कन्वर्ट करें। फिर अपन है ना इस एक stack टेबल बना के इसका वन बाय वन है ना करेक्टर को रीड करते हुए, स्कैन करते हुए, एक एक करेक्टर्स को अपन स्कैन करते हुए stack टेबल के थ्रू फिर इसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो stack के थ्रू कैसे करेंगे, manual सिस्टम कैसे करेंगे, तो अपन देखते हैं। तो आपका जैसे एक क्वेश्चन गिवन है, है ना, ये अपन को दे रखा है A plus B, A plus फिर bracket B star C minus फिर bracket D D D by E minus F bracket close फिर स्टार जी फिर ब्रैकेट क्लोज स्टार एच, ये अपन को गिवन है। तो अपन इस एक्सप्रेशन को पहले देखें mathematical वे में कैसे करें। तो mathematical वे में करने से पहले तुमको है ना इसकी ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंसी आनी चाहिए। ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंसी अपन, अपन इससे प्रीवियस जो सेशन था उसमें देख चुके। तो प्रेसिडेंसी ऑर्डर क्या होता है तो आप याद रखें वापस, है ना, ये ज़रूरी है कि जो ब्रैकेट आता है कोई भी एक्सप्रेशन में तो ब्रैकेट की सबसे टॉप रैंक होती है, टॉप प्रायोरिटी होती है। ब्रैकेट के बाद में यूनरी प्लस माइनस, साइन वाले जो plus positive figure, negative figure, second priority उनकी होती है। अगर एक्सपोनेंट का ऑपरेटर आता है, एक्सपोनेंशियल आता है, तो एक्सपोनेंशियल की जो रैंक होती है वो थर्ड नंबर पे होती है। फिर अपना बाइनरी ऑपरेटर, बाइनरी अर्थमेटिक में हाई प्रायोरिटी में स्टार, स्लैश, परसेंटेज, इनकी हाई प्रायोरिटी होती है और लेफ्ट टू राइट इनका एसोसिएटिविटी होती है। और लो प्रायोरिटी में प्लस, माइनस, है ना, लेफ्ट टू राइट इनकी एसोसिएटिविटी होती है। तो अगर मान लो कि एक ही एक्सप्रेशन में मान लो सेम प्रायोरिटी के ऑपरेटर आ जाए तो अपन mathematical वे में इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो mathematical वे में अपन सॉल्व करेंगे तो सेम प्रायोरिटी में जो भी ऑपरेटर होगा ना, जैसे मान लो स्टार आ गया तो स्टार को सबसे पहले अपन सॉल्व कर देंगे। अगर मान लो सबसे पहले स्लैश आ गया, है ना, डिवाइड आ गया, तो फिर डिवाइड को सॉल्व कर देंगे। तो लेफ्ट से राइट एसोसिएटिविटी चलती है। तो अब अपन इस एक्सप्रेशन को देखें कैसे सॉल्व करें। तो सॉल्व करने के लिए अपन देखेंगे, सबसे पहले तो आप ब्रैकेट को देखो कि आपका ये इनर ब्रैकेट है, तो अपन है ना सबसे पहले इस इनर ब्रैकेट को सोल्व करना शुरू करेंगे। फिर अपन है ना इसमें देखेंगे कौन कौन से ऑपरेटर आ रहे हैं। तो इसमें ऑपरेटर जो आ रहे हैं ना, एक तो स्लैश आ रहा है, एक माइनस आ रहा है। फिर इनकी प्रायोरिटी चेक करेंगे, जो स्लैश ऑपरेटर है ना, डिवाइड ऑपरेटर है, सबसे पहले वो सोल्व होगा। तो सबसे पहले अपन है ना जो सॉल्यूशन करेंगे, तो सॉल्यूशन करेंगे तो सबसे पहले अपना ये वाली स्टेप सोल्व होगी ब्रैकेट की। तो अपन इसको देखें कैसे सोल्व करें। तो सबसे पहले अब अपन को करना क्या है, प्री में कन्वर्ट करना। तो प्री का मतलब तुम समझते हो कि इस ऑपरेटर को ये दो ऑपरेंट्स है ना, डी और ई, इसके आगे लगाना है अपन को। प्री का मतलब होता है आगे, प्री पहले लगा दो, ऑपरेंट्स को बाद में लिख दो। तो अपन इसको कैसे लिखेंगे, तो अपन इस स्टेप को सोल्व करेंगे। तो इस स्टेप को सोल्व कैसे करेंगे, तो ऑपरेटर को आगे कर दो, है ना। अब इसको कैसे सोल्व कर रहा हूँ आप देखो, सोल्व करूँगा तो इस ऑपरेटर को मैं आगे कर रहा हूँ यहाँ पे, है ना, स्लैश को कर दिया यहाँ पे और इसको यहाँ से रिमूव कर दिया, ठीक है। अब आपका ये सॉल्यूशन हो चुका है, इतना हो चुका अपना। जो जैसे जैसे सॉल्यूशन होता है मैं इसको अलग कलरिंग कर रहा हूँ ना। तो अपना स्लैश और डी ई एक सोल्व हो गई स्टेप्स। फिर अपन ब्रैकेट में देखेंगे तो अपना है ना स्लैश डी ई एक ऑपरेंट्स हो गया और माइनस एक बीच में आ गया और एफ हो गया। तो अपन माइनस को सोल्व करेंगे, अब ब्रैकेट आ रहा है ना माइनस के अंदर, ब्रैकेट के अंदर ही माइनस आ रहा है, तो अपन क्या करेंगे माइनस को इसके पहले रख देंगे। अब किसके पहले रखेंगे, ये तो अपना सॉल्यूशन हो चुका, तो ये एक सिंगल वो बन गया ऑपरेंट्स, और ये माइनस अभी बचा हुआ अपना, फिर एफ हो गया। तो अपन क्या करेंगे इस माइनस को इस एफ के और इसके पहले लगा देंगे अपन। तो अपना फाइनली क्या हुआ इसका, इसको एक बार कॉपी कर ले अपन, तो अपन इसको जब सोल्व करेंगे ना तो माइनस को तो यहाँ अपन ये एंट्री दे देंगे माइनस को, और माइनस को यहाँ से हटा देंगे अपन, यहाँ से इसको हटा देंगे। तो अपना ये फाइनल है ना, ये सॉल्यूशन हो गया। ये ब्रैकेट का अंदर का पूरा पोर्शन सॉल्व हो चुका। तो अपन क्या करेंगे, अब इस ब्रैकेट को हटा देंगे। जब ब्रैकेट कंप्लीट सॉल्व हो गया तो ब्रैकेट को भी आप रिमूव कर दो। एक ब्रैकेट का कंप्लीट सॉल्यूशन हो चुका, एक ब्रैकेट का सॉल्यूशन हो चुका, तो ये ब्रैकेट को भी अपन रिमूव कर देंगे। तो अपनी अब ये कैलकुलेशन बच रही है ना। अब देखें फिर ये इनर ब्रैकेट है ना, ये फिर एक ब्रैकेट और हो गया आउटर ब्रैकेट। ये ब्रैकेट यहाँ से शुरू है और फिर ये ब्रैकेट यहाँ से क्लोज है। तो ब्रैकेट के अंदर की प्रायोरिटी पहले होती है। तो अपन है ना इस ब्रैकेट को पहले सोल्व करेंगे। ब्रैकेट को सोल्व करके फिर प्लस स्टार जो भी इसकी रैंक पहले आएगी प्रायोरिटी, उसके हिसाब से अपन इसको सोल्व करेंगे। अब अपन देखें ब्रैकेट के अंदर चलते हैं अपन वापस। तो ब्रैकेट के अंदर चलेंगे तो सबसे पहले अपना बी इंटू सी है ना, और एक अपने यहाँ पे भी आ रहा है, ये ये एक यहाँ पे भी आ रहा है इंटू। अब तुम कहोगे पहले किसको हल करें, तो पहले अपन लेफ्ट से राइट की ओर चलेंगे। तो बी और सी को यहाँ पे सोल्व कर दो। तो बी और सी को सोल्व करेंगे तो क्या स्टेप्स बनेगी, तो अपन स्टार को पहले कर देंगे और बी और सी को बाद में लिख देंगे। तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पे स्टार को पहले लिख देंगे अपन। तो इसको सोल्व करने जा रहा हूँ, तो स्टार और यहाँ से स्टार हट जाएगा, आगे आ जाएगा। प्री का मतलब होता है आगे लगाना, ये हट जाएगा। तो अपनी ये वाली स्टेप सोल्व हो चुकी। तो इसको मैं अलग कलर में कर देता हूँ, तो इससे आपको पता रहेगा। ऐसे मार्किंग या अंडरलाइन करते हुए चलो। अब अपना है ना कौन सा ऑपरेटर बचा हुआ है, एक तो माइनस बचा हुआ है, एक स्टार बचा हुआ है। अब तुम कहोगे कि अब कौन सा सोल्व करेंगे, तो अपना है ना ये माइनस की प्रायोरिटी लो होती है, स्टार की प्रायोरिटी हाई होती है। तो सिंपल सा रूल है, इस एक्सप्रेशन को अपन सोल्व करेंगे। अब सोल्व कैसे करेंगे कि स्टार को इस माइनस के आगे यूज कर लेंगे, स्टार को यहाँ से हटा देंगे। तो इसको अपन है ना सोल्व कर रहे हैं। तो इस स्टार को हटाना अपन को यहाँ से, तो यहाँ से तो मैं डिलीट कर रहा हूँ इसको, और इस स्टार को इस ऑपरेंट्स के पहले लगा रहा हूँ। तो पहले कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे लगाऊंगा मैं इस, इस लोकेशन, यहाँ पे मैंने स्टार लगा दिया ये। तो अपना है ना कितना पोर्शन सोल्व हो गया, ये पूरा पोर्शन यहाँ से यहाँ तक सोल्व हो चुका। इसको मैं थोड़ा सा फिर वापस हाईलाइट कर देता हूँ, मार्किंग कर देता हूँ कलर में, उससे आपको पूरा पता रहेगा। आप पेंसिल लेके पूरी मार्किंग कर सकते हो ना, या पेंसिल लेके पूरी मार्किंग कर सकते हो। तो अपना है ना ये स्टेप्स हो गई। अब ब्रैकेट में क्या बचा, माइनस। अब माइनस को सोल्व करेंगे तो ये एक ऑपरेंट्स हो गया, ये माइनस बीच में आया है और ये दूसरा ऑपरेंट्स हो गया। अब इस माइनस को आगे कर दो, तो इस माइनस को यहाँ से हटाएं तो इसको फिर अगेन स्टेप्स बनाओ।
अब अपन को ये माइनस है ना, यहाँ लगा देंगे बिगिनिंग पे, यहाँ पे माइनस लगा दिया और माइनस को यहाँ से रिमूव कर देंगे अपन, क्योंकि प्री है ना, तो प्री का मतलब आगे हो गया ये। अब अपना है ना यहाँ तक का पूरा एक्सप्रेशन ये सोल्व हो गया, ब्रैकेट का पूरा यहाँ तक हो गया, माइनस तक, ये माइनस तक पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन हो चुका। अब ये ब्रैकेट है ना कंप्लीट हो गया, तो इस ब्रैकेट को रिमूव कर दो। तो एक तो ये वाला ब्रैकेट क्लोजिंग यहाँ पे है और फिर ये यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो गया। अब तुम कहोगे अब क्या करें, अब तुम देखोगे ना अपने माइनस और एक स्टार बचा हुआ है। अब ये स्टार है ना, ये वाला एक्सप्रेशन पहले सोल्व होगा, ये वाला प्लस सबसे लो प्रायोरिटी होती है, तो प्लस को सबसे लास्ट में करेंगे अपन। तो अभी स्टार पेंडिंग अपना, तो स्टार को क्या करेंगे, इस ऑपरेंट्स, इस, इस ऑपरेंट्स मतलब ये पूरा एक कैलकुलेशन बनी हुई है यहाँ तक, तो स्टार को यहाँ लगा दो और एच स्टार को यहाँ से हटा दो। तो स्टार को मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, तो नेक्स्ट स्टेप अपनी बन गई। यहाँ से तो स्टार रिमूव करता हूँ, यहाँ पे ये स्टार रिमूव हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पे ये स्टार यहाँ आ जाएगा आगे, क्योंकि प्री है तो प्री का मतलब आगे हो गया। तो अपना है ना ये पूरा एक्सप्रेशन हो चुका है, ये पूरा यहाँ तक हो गया। तो यहाँ पे फिर अगेन इसको मैंने कलरिंग कर दिया। अब अपना है ना ये प्लस बच रहा है और ये बच रहा है। अब तुम समझ गए कि अब इसका क्या करें, अब प्लस को आगे कर दो, क्योंकि Prefix में कन्वर्ट करना है, तो प्लस को आगे कर दो, है ना। और ये पूरा यहाँ से प्लस को हटा दो, ये हटा दिया। तो अपना है ना ये पूरा फाइनल एक आंसर हो गया, ये अपना एक फाइनल आंसर आ गया, ये, ये फाइनल कन्वर्जन हो गया, final prefix conversion, prefix conversion, ये इसका रिजल्ट हो गया। तो अपन को अगर मैं पहले manual में अपन चेक कर सकते हैं। अब अगर अपन इसको stack table के थ्रू करें, stack table के थ्रू बताओ, तो अब इसके क्या रूल रेगुलेशन है, तो ये रिजल्ट आना चाहिए। अगर अपन stack table के थ्रू करें तो ये रिजल्ट उससे मैच होना चाहिए। अगर ये मैच नहीं होता है तो आप सोच लो कि कहीं कहीं अपन गलत कर रहे हैं। अब वो अपन को पूरे रूल रेगुलेशन है ना, जो अपन ने प्रीवियस जो लेक्चर पढ़ा था उसमें पूरे वही rule regulation, same rule regulation वहाँ पे अपन फॉलो करेंगे। तो अपन को कन्वर्जन करना क्या है कि अपन को Infix से Prefix में बनाना है। और अपन ने जो प्रीवियस जो अपना ट्यूटोरियल था उसमें अपन ने क्या पढ़ा था, अपन ने पढ़ा था कि अपन को Infix से पोस्ट में कन्वर्ट करना था। तो पोस्ट फिक्स से थोड़े से इसके रूल अलग है, तो दो या तीन रूल को आप फॉलो कर लो माइंड में। अब तुम कहोगे क्या रूल फॉलो करें, तो अब अपन देखें क्या करें अपन, है ना। अब अपन को क्वेश्चन है, सेकंड मेथड है कि Infix से पोस्ट Prefix में कन्वर्ट करना है stack के थ्रू, stack टेबल बना के। तो अपन को ये गिवन जो एक्सप्रेशन है ये आपका Infix में होगा, है ना। ये पूरा क्वेश्चन ऐसे दे देंगे परीक्षा में। तो मोस्टली वैसे तो पोस्ट फिक्स का ही आता है, बाकी सेम ये दो तीन रूल और फॉलो कर लोगे तो Infix में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले तो क्या करो कि आप है ना इस एक्सप्रेशन के आगे at the beginning and closing, है ना, एंड ऑफ एक्सप्रेशन, तो आप ये पेरेंथेसिस लगा सकते हो, बिगिन ब्रेस क्लोज ब्रेस। इससे अपन को ये पूरा एक आइडिया रहेगा कि ये एक्सप्रेशन यहाँ से बिगिन हो रहा है, यहाँ पे क्लोज हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। तो ऑप्शनल है, नहीं तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हो। तो अपन को सबसे पहले तो ब्रैकेट ऐड कर देना है बिगिन पे क्लोजिंग पे। तो अपन को ये पूरा इस ब्रैकेट से चलेंगे, इस, इस क्लोजिंग ब्रैकेट तक इसका सॉल्यूशन चाहिए अपन को। तो पहले तो आप ये कर दोगे इजी वे में, क्वेश्चन अपन को गिवन होगा, क्वेश्चन अपन पेपर से देख लेंगे, क्वेश्चन पेपर से। फिर अपन है ना ब्रैकेट को अपने अकॉर्डिंग अपन बिगिनिंग पे क्लोजिंग पे लगा देंगे, इसको अपन ब्रैकेट लगा के लिख देंगे एक्सप्रेशन को। फिर पहला रूल क्या कहेगा, है ना, अब ये रूल कब अप्लाई करना है, तब Infix से Prefix में क्वेश्चंस दे दे, stack के थ्रू कन्वर्जन करो। तो आपका फर्स्ट रूल अप्लाई करना है कि पूरा जो एंटायर जो एक्सप्रेशन है Infix वाला उसको आप रिवर्स कर दो, कि ब्रैकेट को भी एजिट ऐसे कैसे one by one character right से पढ़ते जाओ और लेफ्ट की तरफ लिखते हुए रिवर्स कर दो पूरा का पूरा। जो लास्ट वाला है उसको फर्स्ट रख दो, फर्स्ट को लास्ट में है ना पूरा चेंज कर दो। तो अब रिवर्स कैसे करेंगे, तो रिवर्स करने का मतलब राइट हैंड से वन बाय वन करेक्टर पढ़ते जाओ। अब रिवर्स करने का जो मतलब हुआ, सबसे पहले तो देखो ये ब्रैकेट आया, ये ब्रैकेट आया तो ये ब्रैकेट रख दिया, फिर एच आया, सेकंड करेक्टर एच को इधर रख दिया अपन ने, लेफ्ट से राइट को चलते गए। फिर स्टार आया तो स्टार को रख दिया, फिर ब्रेक ब्रैकेट आया, ब्रैकेट का क्लोज ब्रैकेट लगा दिया, फिर है ना जी आया तो जी को रख दिया, फिर स्टार आया, फिर स्टार को यहाँ पे जी के बाद रख दिया, फिर क्लोज ब्रैकेट है तो ये क्लोज ब्रैकेट आ गया, फिर एफ आया तो एफ को, फिर माइनस का सिंबल्स है माइनस लगा दिया, फिर ई आ रहा है, फिर स्लैश आ रहा है, फिर डी आ रहा है, फिर ओपनिंग ब्रैकेट आ रहा है, फिर माइनस आ रहा है, फिर सी आ रहा है, फिर स्टार आ रहा है, फिर बी आ रहा है, फिर बिगिनिंग ब्रैकेट आ रहा है, फिर प्लस आ रहा है, फिर ए आ रहा है, फिर बिगिनिंग ब्रैकेट आ रहा है। तो अपन ने है ना ये पूरा एक्सप्रेशन को रिवर्स कर दिया। रिवर्स करने का सिंपल सा रूल, राइट हैंड से पढ़ते जाओ, लेफ्ट की तरफ पढ़ते जाओ और इधर है ना लेफ्ट टू राइट लिख, लिखते जाओ प्रत्येक करेक्टर को, तो आपका पूरा प्रोसेस रिवर्स में हो जाएगा। फिर सेकेंडरी इसमें क्या अप्लाई करोगे, अब आप है ना जो ब्रैकेट था ओपनिंग ब्रैकेट को तो क्लोजिंग ब्रैकेट कर दो और क्लोजिंग ब्रैकेट को ओपनिंग कर दो, रिप्लेस कर दो ब्रैकेट को। जहाँ पे क्लोज ब्रैकेट है उसको तो ओपनिंग कर दो और जहाँ ओपनिंग ब्रैकेट था उसको क्लोज कर दो। तो अपन देखेंगे कि ये अपना क्लोजिंग ब्रैकेट आ रहा है सबसे पहले, तो क्लोजिंग ब्रैकेट को तो अपन ने ओपनिंग से रिप्लेस कर देंगे, जैसे है ना ये इससे इससे रिप्लेस कर देंगे। और अपना जैसे ये ब्रैकेट है, ये ओपनिंग ब्रैकेट आ रहा है तो अपन क्लोजिंग से रिप्लेस कर देंगे, ठीक है ना। तो मतलब जो भी ब्रैकेट आ रहा है, तो बिगिन ब्रैकेट है तो उसको क्लोज ब्रैकेट से कर दो, क्लोज को बिगिन कर दो। तो अपन को है ना ये पूरा एग्जैक्ट एक्सप्रेशन ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा ये वाला, यानी ये आपका क्लोजिंग ब्रैकेट है तो इसको ओपनिंग कर दिया, ये आपका क्लोजिंग ब्रैकेट है इसको ओपनिंग कर दिया, ये आपका ना यहाँ पे जैसे ओपनिंग ब्रैकेट था इसको क्लोजिंग कर दिया, तो ये एक्सप्रेशन आपका ये बन जाएगा रिवर्स करने के बाद। फिर अपन क्या करें, फिर अपना सेम रूल जो Infix से पोस्ट फिक्स कन्वर्ट कर रहा था वो ही रूल अप्लाई कर दो। अब वो रूल क्या था, तो आप फोर कॉलम की एक टेबल्स क्रिएट करो, टेबल्स में कम से कम ट्वेंटी फाइव तक रोल ले सकते हो आप। तो टेबल का जो फर्स्ट जो कॉलम है सीरियल नंबर, यहाँ पे स्कैन करेक्टर्स है ना, या स्कैन सिंबल्स, जो भी ये सिंबल्स आ रहे हैं, ब्रैकेट आ रहा है, एच आ रहा है, स्टार आ रहा है, तो लेफ्ट से राइट की ओर स्कैन करते हुए चलो। और ईच को इसमें जो एक सेल है है ना, सिंगल जो ब्लॉक है उसमें एक करेक्टर को प्रेजेंट करते हुए चलो वर्टिकली। और ये एक stack का एक ब्लॉक बना लो और एक पोस्ट फिक्स एक्सप्रेशन का ये एक कॉलम बना लो। तो चार कॉलम की एक टेबल इंसर्ट कर दो और इस टेबल में आप रिजल्ट को लिखते जाओगे। तो ये सेकंड कॉलम है, सेकंड कॉलम है ना, इस एक्सप्रेशन को देखते हुए आप ऐसे पूरा लिख सकते हो। एक्सप्रेशन में कैसे लिखूं तो देखो, बिल्कुल है ना, माइंड लड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले ये ब्रैकेट आ रहा है तो ब्रैकेट लिख दिया, फिर एच आ रहा है तो एच लिख दिया, फिर है ना स्टार आ रहा है तो स्टार को यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, फिर ब्रैकेट आ रहा है ब्रैकेट लिख दिया। ऐसे करते करते मैंने लास्ट में ना प्लस का सिंबल्स आ रहा है, ये प्लस आ रहा है, प्लस के बाद में है ना ए आ रहा है तो ए आ गया, ए के बाद में है ना क्लोजिंग ब्रैकेट आ रहा है तो क्लोजिंग ब्रैकेट आ गया। तो ये टोटल जो सिंबल्स हुए पूरे ब्रैकेट को, ऑपरेटर्स को, अल्फ़ाबेट्स को जो मिला के पूरे सिंबल्स हुए वो हो गए अपने ट्वेंटी वन। अब अपन को है ना एक रूल्स फॉलो करते हुए रिजल्ट्स बनाने हैं। अब तुमको पुराना है ना प्रीवियस जो लेक्चरर था उसमें अपन पढ़ पढ़ चुके। अब क्या पढ़ चुके कि stack में ऑपरेटर्स और अपना जो ओपनिंग ब्रैकेट है वो stack में पुश करते हैं अपन। अब ऑपरेटर को पॉप कब करते हैं, जब या तो ब्रैकेट क्लोज आ जाए तो जितने भी ओपनिंग ब्रैकेट तक के जितने भी ऑपरेटर है सबको पॉप कर दो, और सेम प्रायोरिटी के अगर दो ऑपरेटर्स आ रहे हैं तो प्रीवियस ऑपरेटर को पॉप कर दो और नेक्स्ट जो ऑपरेटर आया उसको पुश कर दो। तो पुश करने का क्या मतलब होता है, stack में रख दो। पॉप करने का क्या मतलब होता है, stack से निकाल दो। निकालने को क्या करेंगे, पॉप कहेंगे, डालने को, ऐड करने को अपन पुश कहेंगे। तो पुश मतलब कौन सा प्रिंसिपल वर्क करता है stack का, ये करेगा LIFO, last in first out. जो सबसे लास्ट में अपन ने रखा था वो सबसे पहले आउट होना चाहिए। एक्सप्रेशन में जो रिजल्ट बनाएंगे वो लेफ्ट से राइट की ओर है ना, अल्फ़ाबेट को और ऑपरेटर से पूरा ये रिजल्ट बनता जाएगा। अब सबसे पहले तो क्या आया, अपना ये ब्रैकेट आया। तो आप है ना ब्रैकेट को क्या करोगे, stack में एंट्री दे दो, पुश कर दो, पुश का मतलब stack में ऐड कर दो और ये खाली रहेगा अपना। फिर ये एच आया तो एच को यहाँ पे एक्सप्रेशन में लिखेंगे। ऐसे याद रख लो कि कोई भी ऑपरेंड्स आता है तो अपन stack में उसको एंट्री नहीं देंगे, ए, ए, वो डायरेक्ट लेफ्ट से राइट है ना एक्सप्रेशन में लिखते जाएंगे। यहाँ पूरा आपका ये ब्रैकेट ही रहेगा। फिर अपन है ना यहाँ पे स्टार आया तो ये ब्रैकेट के बाद में स्टार इंसर्ट हो जाएगा, ये ब्रैकेट आएगा और देन स्टार आ जाएगा ये, और यहाँ पे एच ही रहेगा, ठीक है ना। ये ब्रैकेट आ गया ओपनिंग, तो फिर यहाँ पे भी है ना ये ब्रैकेट है, स्टार है, है ना, स्टार है, तो ये ब्रैकेट यहाँ पे एंट्री हो जाएगी, है ना। ये पहला ब्रैकेट हो गया, फिर स्टार पुश हो गया, फिर ये अगेन ब्रैकेट पुश हो गया। यहाँ पे फिलहाल अभी एच रहेगा। फिर अपना ये जी आया, अब जी क्या है, ये ऑपरेंड्स है, तो ऑपरेंड्स को अपन यहाँ नहीं लिखेंगे, ऑपरेंड्स को अपन है ना एक्सप्रेशन में लिखेंगे। तो ये है ना तीनों एंट्री ऐसे कैसे रहेगी, यहाँ पे तीनों एंट्री ऐसे कैसे रहेगी, और यहाँ पे अपन एच और जी ये लिखेंगे। फिर को क्या आया, ये ऑपरेटर्स है, तो ऑपरेटर को अपन है ना stack में डाल देंगे, तो stack में डाल देंगे तो ये stack में है ना एंट्री हो गई, stack में एंट्री दे दी मैंने, ठीक है ना। फिर ये एच जी ऐसे कैसे रह जाएगा, ठीक है। फिर अपना ये ना ब्रैकेट आ गया, ओपनिंग ब्रैकेट है, तो ये ब्रैकेट भी stack में एंट्री हो जाएगी, ठीक है ना। ये stack में एंट्री कर देंगे, इसकी भी stack में एंट्री हो गई है। तीन ब्रैकेट अभी stack में चल रहे हैं और ये ऑपरेटर्स स्टार स्टार दो बार आ, आ रहे हैं इसमें। फिर ये ये एंट्री है ना एच जी ऐसे कैसे रह जाएगी, एच जी ऐसे कैसे आ जाएगी। फिर ये क्या है, एफ आया, तो एफ को अपन इधर लिखेंगे एक्सप्रेशन में, ये एंट्री आपकी ऐसे कैसे कॉपी कर देंगे, ये ऐसे कैसे ना पुशी पुशी रहेंगे, अभी पॉप कोई भी नहीं हुआ। फिर अपना एच जी और यहाँ पे एफ को इधर लिख देंगे। फिर नेक्स्ट देखें अपना कौन सा सिंबल्स आ रहा है, माइनस ऑपरेटर आ गया, तो ऑपरेटर को ना stack में एंट्री दे देंगे, ऑपरेटर को पुश कर देंगे, ऑपरेटर को।
यहाँ पे ऑपरेटर को पुश कर देंगे। तो ये माइनस माइनस आ रहा था, ये माइनस अपन ने यहाँ पे एंट्री दे दी। ये एच जी एफ ऐसे कैसे रहेगा, एच जी एफ। फिर अपना ना ई आया, तो ई को अपन है ना एक्सप्रेशन में रखेंगे क्योंकि ये ऑपरेंट्स है, तो ये अपना ऐसे कैसे रह जाएगा। और यहाँ पे है ना, यहाँ पर ओ, ओ, इसमें एक्सप्रेशन में एंट्री ले लेंगे इसकी ई की, यहाँ पे ई आ जाएगा ये। फिर नेक्स्ट क्या आया, स्लैश आया, तो स्लैश है ना, ये आपका लो प्रायोरिटी का ऑपरेटर है, अभी जो पुश किया हुआ है लो प्रायोरिटी का लास्ट टॉप पे लो प्रायोरिटी है, और आपका ये स्लैश हाई प्रायोरिटी है, तो ये ये एंट्री हो जाएगी इसकी स्लैश की, यहाँ पे स्लैश आ जाएगा, यहाँ पे स्लैश stack में पुश हो जाएगा। और यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे ये ऐसे कैसे आ जाएगा ये, है ना। फिर अपना ये क्या आया, डी, तो डी अपनी यहाँ एंट्री हो जाएगी एक्सप्रेशन में, ऑपरेंट्स है। stack में ये ऐसे कैसे स्लैश तक ही रहेगा अभी, ये stack में स्लैश तक आ गया है ना। फिर अपना क्या आ रहा है, ये ब्रैकेट क्लोजिंग आ गया। अब क्लोजिंग ब्रैकेट आ गया तो अपन क्या करें, अब रूल्स का पता होना चाहिए कि क्लोजिंग ब्रैकेट आ गया तो क्या करें, तो ओपनिंग ब्रैकेट तक जितने भी ऑपरेटर इंसर्ट किए हुए थे उन सबको पॉप कर दो। पॉप का मतलब निकाल दो। तो जब निकालूंगा तो ये है ना, ये अपन ये दो ऑपरेटर हट जाएंगे इसके। जब अपन ये करेंगे ना तो दो ऑपरेटर्स हट जाएंगे। अब दो ऑपरेटर क्या हटेंगे, एक तो अपना ये स्लैश बाहर आ गया है ना, पॉप हो गया, स्लैश के बाद में फिर एक माइनस का चिन्ह बाहर आ गया, माइनस ऑपरेटर आ गया, और दो ऑपरेटर ये कंप्लीट हट गए और एक ब्रैकेट खत्म हो गया अपना। तो ये स्लैश स्टार, ये ब्रैकेट स्टार ब्रैकेट स्टार, अभी चार एंट्री stack के अंदर है और दो ऑपरेटर अपना पॉप हो गया। फिर अब तुम देखो ये माइनस आ गया अगेन। अब माइनस आ गया तो क्या करें, अब माइनस आ गया ना तो ये ऑपरेटर है, ऑपरेटर है तो इसको stack में है ना पुश करेंगे, stack में पुश करेंगे। अब पुश करेंगे तो अपन देखा ना यहाँ स्टार पहले से ही है, तो स्टार का और माइनस का अगर कंपैरिजन करें, क्योंकि अभी टॉप पर स्टार है और इधर उसके ऊपर एंट्री हो रही है माइनस की, तो स्टार की प्रायोरिटी हाई होती है, तो हाई प्रायोरिटी को तो पॉप करो और स्टार को इंसर्ट करो। ये थोड़ा सा रूल है ना, माइंड को में फॉलो कर लो। तो ये स्टार को इधर अपन है ना पॉप कर देंगे, यहाँ पे स्टार को है ना पॉप का मतलब एक्सप्रेशन में लिख देंगे उसको, ये स्टार आ गया यहाँ पे, ठीक ना। अब फिर अपना क्या आया, सी आ गया, तो सी का क्या करें, सी को एक्सप्रेशन में इधर लिखेंगे क्योंकि सी है ना stack में एंट्री नहीं होती।
सी को अपन इधर लिख देंगे और यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ पे ये ऐसे कैसे है ना चार अपना ये ऐसे कैसे चलता रहेगा। अब अपन क्या करें, अगेन फिर ये स्टार आ गया तो ये stack में इसकी एंट्री हो जाएगी, क्योंकि स्टार की प्रायोरिटी है ना माइनस से हाई होती है, तो हाई प्रायोरिटी लो प्रायोरिटी के बाद में एंट्री हो जाती है, इसकी आप एंट्री कर दो और यहाँ ऐसे कैसे नहीं ये चलता रहेगा। कंट्रोल सी कंट्रोल पी हो गया। फिर अपना है ना ये क्या आया, बी आया, तो अब बी को अपन कहाँ रखें, अब याद हो गया होगा आपको, बी को है ना एक्सप्रेशन में रखेंगे, तो सी के बाद में है ना बी को यूज कर लो, बी को यहाँ प्रेजेंट कर दो और यहाँ है ना अपने stack में यही एंट्री चलती रहेगी। अभी यहाँ पे कोई ऐड नहीं होगा, कोई भी है ना पुश नहीं होगा, बी उधर चला गया, एक्सप्रेशन में चला गया। फिर अपन क्या करें, अपना यह है ना ब्रैकेट का क्लोजिंग आ गया, क्लोजिंग आ गया तो अपन क्या करें, यहाँ पे दो एंट्री ऑलरेडी है ना ब्रैकेट से, ब्रैकेट के बाद है, तो इस ब्रैकेट तक दो ऑपरेटर को हटा दो, तो ये क्लोजिंग आते ही यहाँ दो ऑपरेटर को यहाँ पे ले लो, तो यहाँ पे दो ऑपरेटर को बाहर करो, तो पहला ऑपरेटर कौन सा है, स्टार, स्टार के बाद में दूसरा ऑपरेटर कौन सा है, माइनस। कहाँ से देखा मैंने, इधर से देखा ये दोनों को, और ये पूरा मेरा है ना कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे नेक्स्ट इस, इस कॉलम में कैंसिल कर दूंगा इन दोनों को, ये हटा दूंगा, यहाँ तक अपना हो गया काम, है ना। ये कैसे पता चला, ये क्लोजिंग ब्रैकेट आ गया और ओपनिंग ब्रैकेट अपन को यहाँ से पता चल रहा है कि इसमें दो ऑपरेटर की एंट्री है, तो ओपनिंग ब्रैकेट तक पूरे को पॉप कर दो, पॉप का मतलब हटा के उधर एक्सप्रेशन में लिख दो। अब अपन क्या आया, प्लस आया, तो है ना, अब प्लस आया तो अब तुम देखोगे कि ये जो प्रायोरिटी है ना स्टार की ज़्यादा होती है और प्लस की कम होती है, तो अपन है ना अपन क्या करेंगे, इस स्टार को तो निकालेंगे, यहाँ पे प्लस को एंट्री देंगे और स्टार को यहाँ निकालेंगे अपन, इसके माइनस के बाद रखेंगे अपन, यहाँ पे, यहाँ पे रखेंगे अपन स्टार को यहाँ पे, है ना। अब अपना क्या आया, फिर ए आया, तो ए अपन इसकी यहाँ पे रखेंगे, एक्सप्रेशन में रखेंगे ए को, यहाँ पे ए रखेंगे अपन, है ना। और फिर अपना यहाँ पे ये एक ऑपरेटर है अभी ब्रैकेट और एक ऑपरेटर stack में चलते रहेंगे। फिर अपना क्या हुआ, ब्रैकेट क्लोज हो गया और ये ओपनिंग ब्रैकेट आ गया, ये ओपनिंग ब्रैकेट है, तो अपन क्या करेंगे, इस ओपनिंग ब्रैकेट तक सबको पॉप कर देंगे। तो पॉप करेंगे तो अपना फाइनल जो रिजल्ट आएगा वो यहाँ पे है ना, ए के बाद में प्लस को भी पॉप करेंगे तो ए के बाद ये प्लस आ जाएगा और ये पूरा है ना पूरा ब्लैंक हो रहेगा लास्ट में। जब आंसर हो जाएगा ना कंप्लीट तो stack पूरा खाली हो जाना चाहिए। तो ये क्लोजिंग ब्रैकेट आते ही अपना एंड हो गया, तो अपना ये है ना ये फाइनल एक रिजल्ट हो गया इसका।
ये कौन सा रिजल्ट हुआ, ये पोस्ट फिक्स एक्सप्रेशन का रिजल्ट हुआ। अब अपन को करना क्या है, अपन को ना आंसर देना था Infix का और Prefix का। तो पोस्ट फिक्स का जो रिजल्ट आएगा तो अपन है ना नेक्स्ट जो स्टेप होगी फाइनली अपन उसको रिवर्स कर देंगे। अब रिवर्स करने पर आप देखोगे, अब रिवर्स करो है ना, ये तो प्लस हो गया, प्लस के बाद में ए हो गया, ए के बाद में ना स्टार आ गया है ना, स्टार के बाद में फिर माइनस आ गया, माइनस के बाद में फिर अगेन स्टार आ गया है ना, स्टार के बाद में फिर बी आ गया, फिर सी आ गया, फिर अगेन स्टार आ गया, स्टार के बाद में है ना फिर माइनस आ गया, ये माइनस आ गया, फिर माइनस के बाद में स्लैश आ गया, स्लैश के बाद में डी आ गया, फिर ई आ गया, फिर एफ आ गया, फिर है ना जी आ गया, फिर एच आ गया। तो ये अपना है ना ये फाइनल आंसर हो गया। अब ये आंसर अपना उससे मैच खाना चाहिए, अगर ये मैच नहीं खा रहा है तो आप सोच लो कि कहीं ना कहीं है ना मिस्टेक हो गई अपन से। तो अगर एक एग्जैक्ट मैचिंग हो रही है तो मैचिंग हो रही है तो फिर अपना है ना एक्यूरेट आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो अपन चेक करें कि ये मैच हो रहा है या नहीं हो रहा। तो आप देखो ना उधर अपन देखते हैं ये वाला, यहाँ पे देखो D E F G H है ना, इधर भी देखें अपन D E F G H, और यहाँ पे स्लैश माइनस स्टार, और उधर देखें उधर क्या आ रहा है स्लैश माइनस स्टार, फिर बी सी आ रहा है, इधर भी है ना बी सी आ रहा है, फिर बी सी के बाद में स्टार माइनस स्टार, उधर देखें अपन स्टार माइनस स्टार है ना ए प्लस ए, तो यानी कि अपना रिजल्ट है ना इससे पूरा मैच खा रहा है। तो मैच खा रहा है तो अपन ने जो ये स्टेप को फॉलो किया है तो वो परफेक्ट एकदम एक्यूरेट आंसर है। तो अपन को जो मेन मेन जो रूल्स याद रखने थे है ना, मेन मेन जो रूल्स याद रखने थे, तो अपन ने देखा कि सबसे पहले तो अपन क्या करेंगे, रिवर्स कर देंगे, ब्रैकेट लगा देंगे, ब्रैकेट लगा के बिगिनिंग क्लोजिंग ब्रैकेट लगा के रिवर्स कर देंगे। फिर अपन क्या करेंगे, जो क्लोज ब्रैकेट है उसको तो ओपनिंग कर देंगे और जो ओपनिंग ब्रैकेट है उसको क्लोज ब्रैकेट में कन्वर्ट कर देंगे। फिर कन्वर्ट करने पर अपन को ये एक एक्सप्रेशन रिवर्स वाला मिल जाएगा विद ब्रैकेट के साथ। फिर अपन क्या करेंगे, stack table बनाएंगे। Stack table में चार कॉलम्स बनाएंगे। चार कॉलम में पहला कॉलम सीरियल नंबर का है, ऑप्शनल है। ये ये दूसरा कॉलम एक वन बाय वन कैरेक्टर को स्कैन करेंगे अपन, है ना। फिर stack में ऑपरेटर्स को बिगिनिंग पेरेंथेसिस को stack में पुश करते हैं और अपन ऑपरेंड्स को एक्सप्रेशन में लिखेंगे। तो अगर सेम प्रायोरिटी के ऑपरेटर्स आ जाए तो अपन उस केस में क्या करेंगे, एसोसिएटिविटी वाला रूल्स को फॉलो करते हुए, तो पहले से जो इंसर्टेड है ना, इंसर्ट इंसर्टेड ऑपरेटर्स है उसको तो पॉप करो और सेम प्रायोरिटी का जो नेक्स्ट ऑपरेटर्स आ रहा है उसको आप stack में एंट्री दे दो, पुश कर दो। और एक अपना अगर हाई प्रायोरिटी का ऑपरेटर पहले से इंसर्ट है और उसके ऊपर मान लो लो प्रायोरिटी का ऑपरेटर आता है, तो उस केस में हाई प्रायोरिटी का ऑपरेटर को तो पॉप करो और लो प्रायोरिटी को फिर पुश कर दो। तो इस रूल्स को फॉलो करते हुए अपना एक्यूरेट आंसर आएगा। प्रेसिडेंसी को थोड़ा सा ध्यान देना होगा। तो पहले manual भी आप चेक कर सकते हो कि रिजल्ट क्या आना चाहिए। तो manual में अगर आपको परफेक्शन है तो आप manual से और ये stack टेबल से पूरा वेरीफाई कर सकते हो। तो ये अपना एक है ना कंप्लीट एक आंसर हो गया। तो ये एग्जाम में अगर आ जाए तो रूल रेगुलेशन मैक्सिमम 80% तो वही रूल है जो Infix से पोस्ट फिक्स वाला जो अपन ने फॉलो किया था। बस अपन को करना क्या है, पहले ब्रैकेट लगा के पूरी स्ट्रिंग को रिवर्स कर लो, फिर ब्रैकेट को रिप्लेस कर दो, बिगिनिंग को क्लोजिंग में, क्लोजिंग को बिगिनिंग में, फिर है ना stack से Infix से पोस्ट फिक्स जैसे पहले कन्वर्जन किया था सेम वही रूल लगा दो, फिर लास्ट में जो पोस्ट फिक्स का रिजल्ट आएगा उसको फाइनली फिर रिवर्स कर दो। रिवर्स करने पर ये जो फाइनल रिजल्ट होगा ये आपका रिक्वायर्ड ये हो जाएगा, Prefix एक्सप्रेशन हो जाएगा, Infix to prefix. तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको mathematical वे, manual सिस्टम्स और आपको ये ऐसे मतलब stack टेबल का यूज करते हुए आना चाहिए। तो थोड़ी सी आप प्रैक्टिस करेंगे, कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम्स हो तो आप एग्जाम्पल ये थोड़ा पढ़े और समझने की कोशिश करें। आज की क्लास को अपन यहीं पे एंड करेंगे। Thank you.